जोड़ें। तो प्रश्न पहला क एक बटा तीन जोड़ एक बटा छः, एक बटा तीन जोड़ एक बटा छः। तो तीन और छः का लघुत्तम, यहाँ पे देखिए हर में तीन है, यहाँ पे हर में छः है, अंश में एक है, यहाँ भी अंश में एक है। तो तीन और छः का लघुत्तम, तो तीन और छः में, तो तीन और छः, देखिए तीन के पहाड़ा में छः आता है, तो यहाँ पे बड़ा कौन है, छः है, तो छः लघुत्तम हो जाएगा, क्योंकि तीन से छः, तीन, तीन दूना छः होता है, यानी छः क्या है, तीन के पहाड़ा में आता है। देखिए तीन दूना छः, तो छः लघुत्तम हो जाएगा यहाँ पे। तो तीन और छः का लघुत्तम हो जाएगा छः, क्योंकि तीन से भी छः कटता है और छः से भी, ठीक है। तो देखिए तीन से छः कितना बार में कटता है, दो बार में, तीन दूना छः, तीन दूना छः दो बार में कटता है, तो दो से एक को गुना कर देंगे तो दो गुना एक दो जोड़। अब छः से देखिए छः एक बार में कटता है, छः एकम छः, तो एक बार में, तो एक गुना एक एक, तो इसका उत्तर कितना हो जाएगा, दो एक तीन, यानी तीन बटा छः, तीन बटा छः। तो देखिए तीन से छः कट जाता है दो बार में, तीन दूना छः, तो इसका उत्तर आ गया, अंश में कुछ नहीं है तो एक है, तो एक बटा दो, यहाँ पे दो आ गया। देखिए तीन दूना छः दो बार में कट गया, तो यहाँ पे कुछ नहीं बचा तो एक लिखेंगे, और यहाँ पे दो है यानी एक बटा दो, तो इसका उत्तर हो जाएगा एक बटा दो। ख, ख में है तीन बटा चार जोड़ पाँच बटा आठ, तीन बटा चार जोड़ पाँच बटा आठ। तो यहाँ पे देखिए चार, यहाँ पे हर में चार है और यहाँ पे हर में आठ है, अंश में तीन है, यहाँ भी अंश, यहाँ पे अंश में पाँच है, तो हर का लघुत्तम निकाला जाता है तो चार आठ का लघुत्तम हो जाएगा आठ, क्योंकि चार के पहाड़ा में आठ आता है। देखिए चार दूना आठ, तो जो बड़ा है वह लघुत्तम हो जाएगा, यानी आठ लघुत्तम हो जाएगा चार आठ का। तो चार से आठ कितना बार में कटता है, दो बार में, चार दूना आठ। देखिए चार से आठ दो बार में कटता है तो दो आया, चार दूना आठ, तो तीन को दो से गुना कर देंगे, तीन दूना छः, यानी चार दूना आठ तो तीन दूना छः। चार से आठ दो बार में कटता है तो दो को तीन से गुना करेंगे तो तीन दूना छः जोड़। अब आठ से आठ एक बार में कटता है, आठ एकम आठ, तो एक गुना पाँच पाँच, तो इसका उत्तर होगा छः पाँच ग्यारह बटा आठ, छः पाँच ग्यारह बटा आठ। तो ये देखिए विषम भिन्न है, यहाँ पे हर छोटा है अंश बड़ा है, तो ग्यारह को आठ से भाग देंगे, तो ग्यारह को आठ से भाग देंगे तो देखिए भागफल एक आएगा, एक बार में लगेगा। शेषफल यानी शेष कितना आ जाएगा तीन, क्योंकि आठ गुने एक आठ, ग्यारह में से आठ गया तीन, तो शेष तीन आएगा। और ये जो आठ है इसको यहाँ पे लिख देंगे, तो इसका उत्तर हो गया एक पूर्णांक तीन बटा आठ। तो भागफल को यहाँ पे लिखेंगे, शेष को ऊपर, और ये जो भाजक है जिससे भाग दे रहे हैं आठ, ये यहाँ पे लिखेंगे। तो एक पूर्णांक तीन बटा आठ इसका उत्तर। ग चार बटा नौ जोड़ पाँच बटा अठारह, तो नौ अठारह, देखिए नौ दूना अठारह होता है, तो अठारह लघुत्तम हो जाएगा नौ अठारह का, ठीक है, नौ अठारह का लघुत्तम अठारह, क्योंकि नौ के पहाड़ा में आता है और अठारह बड़ा है तो अठारह लघुत्तम हो जाएगा। तो नौ से अठारह कितना बार में कटता है, नौ दूना अठारह यानी दो बार में, तो दो से चार को गुना करेंगे तो चार दूना आठ, अठारह से अठारह एक बार में तो एक गुना पाँच पाँच, यानी इसका उत्तर हो गया आठ पाँच तेरह बटा अठारह, तेरह बटा अठारह इसका उत्तर। तो अंश छोटा है हर बड़ा है, तो अब भाग इसको हम नहीं दे सकते हैं, तो बस यही इसका उत्तर हो गया। घ, घ में है दो बटा पाँच जोड़ चार बटा पाँच, दो बटा पाँच जोड़ चार बटा पाँच, पाँच पाँच का लघुत्तम पाँच, देखिए पाँच पाँच का लघुत्तम हो जाएगा पाँच। तो जब हर दोनों का बराबर रहे तो यहाँ भी पाँच है यहाँ भी पाँच है, तो लघुत्तम भी पाँच ही हो जाएगा। तो बस ऊपर में जो है उसको लिख देंगे दो जोड़ चार, तो इसका उत्तर हो गया चार दो छः, छः बटा पाँच। अब यहाँ पे हर छोटा है अंश बड़ा है, यानी विषम भिन्न हुआ ये, तो संयुक्त भिन्न में बदल देंगे। तो पाँच से छः को भाग देंगे, ठीक है, छः को पाँच से भाग देंगे तो भागफल एक आएगा क्योंकि एक बार में लगेगा, शेषफल भी एक आएगा क्योंकि छः में से पाँच गया एक, और यहाँ पे पाँच है जो यहाँ पे लिख देंगे, तो एक पूर्णांक एक बटा पाँच इसका उत्तर होगा। अड़ा दो बटा तीन जोड़ पाँच बटा नौ, दो बटा तीन जोड़ पाँच बटा नौ, तो तीन और नौ का लघुत्तम हो जाएगा नौ, तीन और नौ का लघुत्तम हो जाएगा नौ, क्योंकि तीन तिहाई नौ होता है। देखिए तीन के पहाड़ा में आता है तो नौ बड़ा है इसलिए नौ लघुत्तम होगा तीन और नौ का। तो तीन से नौ कितना बार में लगता है, तीन बार में, तीन तिहाई नौ, तो तीन दो को तीन से गुना कर देंगे तो दो तिहाई छः जोड़ नौ से नौ एक बार में तो एक गुना पाँच पाँच, यानी छः पाँच ग्यारह बटा नौ। तो नौ से ग्यारह को भाग देंगे तो देखिए से भागफल एक आएगा, एक बार में लगेगा, शेष आ जाएगा ग्यारह में से नौ गया दो, और नौ को यहाँ पे लिख देंगे, यानी एक पूर्णांक दो बटा नौ इसका उत्तर होगा। च एक बटा दो जोड़ तीन बटा चार, एक बटा दो जोड़ तीन बटा चार, दो और चार का लघुत्तम चार, दो और चार का लघुत्तम हो जाएगा चार, ठीक है। तो दो दूना चार, दो से चार कितना, दो चार का लघुत्तम, देखिए दो के पहाड़ा में चार आता है इसलिए चार बड़ा है यहाँ पे, तो चार लघुत्तम हो जाएगा। तो दो से चार कितना बार में लगता है, दो बार में, दो दूना चार, तो दो से एक को गुना कर देंगे, दो गुना एक दो जोड़ चार से चार एक बार में तो एक गुना तीन तीन, तो ये हो जाएगा तीन और दो पाँच, पाँच बटा चार, तो पाँच को चार से भाग देंगे तो एक आए, एक भागफल एक आएगा, पाँच में से चार गया एक, तो शेषफल भी यानी शेष भी एक आएगा, और चार को यहाँ पे लिख देंगे तो एक पूर्णांक एक बटा चार होगा इसका उत्तर। छः दो बटा तीन जोड़ तीन बटा सात, दो बटा तीन जोड़ तीन बटा सात। तो यहाँ पे हर में देखिए अंश में दो है, हर में तीन है, अंश में तीन है, हर में सात है, तो तीन और सात हर में जो है उसका लघुत्तम। तो देखिए तीन और सात किसी से नहीं कटता है, ठीक है, किसी भी अंक से नहीं, एक छोड़ करके। तो जब किसी से नहीं कटता है तो बस गुना कर देंगे, इसका लघुत्तम हो जाएगा सात तिया इक्कीस। किसी से नहीं जब दोनों अंक कट रहा है एक को छोड़ करके तो बस गुना कर देंगे, तो सात तिया इक्कीस, ठीक है। तो देखिए तीन सते इक्कीस, तीन से कितना बार में इक्कीस आ रहा है, सात बार में, तो सात गुना दो चौदह, सात दूनी चौदह, दो से गुना कर देंगे सात को, क्योंकि तीन से इक्कीस सात बार में लगता है, तो सात दूना चौदह जोड़ सात से इक्कीस तीन बार में, सात तिया इक्कीस, तो तीन तिहाई नौ। देखिए सात तिया इक्कीस तीन बार में आ रहा है, तो तीन गुना तीन नौ, तो चौदह नौ, नौ चार तेरह, हाथ में रहा एक, एक एक दो, तेईस बटा इक्कीस। तो इक्कीस से एक बार में देखिए तेईस को इक्कीस से भाग देंगे तो एक आएगा भागफल। अब तेईस में से इक्कीस घटाएंगे तो दो होगा शेषफल, और इक्कीस को यहाँ पे लिख देंगे, यानी एक पूर्णांक दो बटा इक्कीस इसका उत्तर होगा।